हेलो दोस्तों वेलकम टू मैं चैनल टैक के दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि सैमसें गलेक्सी स24 5G में आप बैकप एंड रिस्टोर कैसे कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरूर करते हैं तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फोन की सेटिंग्स में चले जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक आप्शन मिलेगी आप यहाँ पर देख सकते हैं एकाउंटस और बैकप की आपको यहाँ पर क्लिक करना है तो दोस्तों आप पे Samsung Cloud से कर लेती हूं, Backup Data पे क्लिक करेंगे, और यहां पे अपने Samsung Account से Login कर लेना है, जैसि कि मैंने पहले से ही कर रखा है, तो दोस्तों, आपको यहां पे जिस भी आपका Data Backup करना है, आपको सिंपली से यहां से ओन कर देना है, चले, मैं Call Logs कर कर के दिखा देती हूं, तो दोस्तों, यह Call Logs है, यह मैंने यहां से ओन किया, और यहां पे आपको Option मिलेगी, Backup Now की, आपको यहां पे क्लिक करना है, Use Mobile Data, दोस्तों, आप यहां पे देख सकते हैं, कि Backup करियेट होना शुरू हो चुका है, तो दोस्तों, आप देख सकते हैं, कि Backup करियेट हो चुका है, और आपको यहां पे नीचे Done पे क्लिक कर देना है, उसके बाद दोस्तों, डेटा को रिस्टोर करने के लिए, आपको यहां पे रिस्टोर डेटा पे क्लिक करना है, यह पे अपनी email से verify लेंगे यह दोस्तों देख सकते हैं email से verify कर लेना यह हैं तो यहाँ पर जिसबी app का data restore करना है आपको उसे से select कर लेना है यहां पर नीचे restore कर देना है तो सि sah उसके बाइद दोस्तों यूस मोबाइल डेटा पर क्लिक करेंगे तो आपके जो फॉन का डेटा है वो रिस्टोर होना शुरू हो जाएगा